फिर पिछले 24 घंटों में रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आए हैं और देश में हर दिन साठ हजार से ज्यादा कोरोना संक्रमण के नए मामले सामने आ रहे हैं, उसकी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। और पिछले 24 घंटे में देश में तिरसठ हजार से ऊपर नए मामले सामने आए हैं, क्योंकि ये संख्या तिरसठ हजार से ऊपर पिछले 24 घंटे के दौरान रही। और पिछले 24 घंटों में देश में 900 से ज्यादा लोगों की, यानी 944 लोगों की कोरोना की वजह से मौत हो गई है। और देश में अब तक कोरोना के कुल जो संख्या है वो 25 लगा लाख से ऊपर, यानी 3 लाख के बेहद करीब अब ये संख्या जा पहुंची है कि देश में अब हर दिन ये आंकड़ा साठ हजार के ऊपर होता है, जब कोरोना संक्रमण के मामले लगातार इसी तरीके से हमें देखने को मिलते हैं। और अलग-अलग राज्यों की जब हम बात करते हैं तो महाराष्ट्र इस वक्त सबसे अव्वल नंबर पे है और अलग-अलग राज्य महाराष्ट्र, तमिलनाडु की बात करें या फिर आंध्र प्रदेश का हम जिक्र करते हैं तो वहां पर इसी तरीके से हालात बने हुए हैं। लेकिन पिछले चौबीस घंटों को जब जिक्र करते हैं तो नौ सौ से ऊपर लोगों की जान अभी तक चली गई है, जिसकी जानकारी हम आप तक बता रहे हैं और आपको आंकड़े दिखाएंगे कि कितने ऑल ओवर जो कितने आंकड़े हो गए हैं उसकी जानकारी हम आपको देंगे। क्योंकि एक्टिव केसों की संख्या की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हर रोज एक्टिव केसों की संख्या भारत में कहीं ना कहीं ज्यादा देखने को मिलती है। क्योंकि भारत में जब हम बात करते हैं तो भारत में दस हजार मौतें होने में पहले सत्तानवे दिन लगे, यानी हर दिन औसत सत्तर मौतें। ये भारत का रिकॉर्ड है जो हम आपको बता रहे हैं कि तरीके से मौतों का सिलसिला लगातार बढ़ता रहा। और अब जब बात करते हैं दस से बीस हजार मौतें होने में सिर्फ इक्कीस दिन लगे हैं, यानी छह जुलाई तक औसतन हर दिन चार सौ सत्तर मौतें। मौतों का आंकड़ा बड़ी तेजी से भारत में बढ़ रहा है, क्योंकि जिक्र जब करते हैं हम ग्राफ का, कोरोना से मौतों के जो ग्राफ हो रही है, ग्राफ बढ़ रहा है, उसका जिक्र हम आपको कर रहे हैं कि किस तरीके से सिर्फ इक्कीस दिन लगे हैं दस से बीस हजार मौत होने में, यानी छह जुलाई तक औसतन चार सौ सत्तर मौत। अब बीस से तीस हजार मौतें होने में सिर्फ और सिर्फ सत्रह दिन का वक्त लगा है, यानी तेईस जुलाई तक औसतन पांच सौ अस्सी मौतें। यह आंकड़ा हम आपको बता रहे हैं क्योंकि तीस से चालीस हजार मौतें होने में सिर्फ तेरह दिन लगे हैं, यानी दिनों की संख्या कम होती गई और मौतों का आंकड़ा बढ़ता गया। यानी पांच अगस्त तक औसतन सात सौ साठ मौतें हुई हैं भारत के अंदर, और अब चालीस से पचास हजार मौत होने में सिर्फ और सिर्फ दस दिन का वक्त लगा, यानी औसतन नौ सौ से ज्यादा मौतें, यानी दिन घटते गए और मौतें की संख्या बढ़ती गई। कोरोना की रफ्तार रही तो इकतीस अगस्त तक देश में चौसठ से ज्यादा मौतें हो जाएंगी, जिस तरीके से हम लगातार संख्या बता रहे हैं और ये बढ़ रही है, चौंतीस हजार से ज्यादा संख्या हो जाएंगी और मौतों का आंकड़ा जिस तरीके से बढ़ रहा है तो इकतीस अगस्त तक का आंकड़ा बता रहे हैं, एक अच्छा खासा जो आंकलन हम कर रहे हैं चौसठ हजार से ज्यादा ये मौतें हो जाएंगी।
तीस सितंबर तक मौतों का आंकड़ा और बढ़ेगा। और आपको बता दें कि इकतीस अक्टूबर जब आएगा तो भारत में एक लाख उन्नीस हजार से ज्यादा मौतें होंगी। उसकी जानकारी भी हम आपको दे रहे हैं, क्योंकि जब हम आकलन करते हैं तो आकलन में किस तरीके से बातें सामने आती है। अब जरा नवंबर का जिक्र कर लेना भी जरूरी है, क्योंकि हालात जस के तस इसलिए बने रहेंगे क्योंकि तीस नवंबर तक भारत में डेढ़ लाख के करीब मौतों का आंकड़ा पहुंच जाएगा। यानी अगस्त तक का जो हमने आपको आंकड़ा बताया, नवंबर का आप समझिएगा कि डेढ़ लाख की मौतें हो जाएंगी जब तीस नवंबर की तारीख नजदीक आएगी और तीस नवंबर का वक्त आएगा, तो यह आंकड़ा तकरीबन डेढ़ लाख का होगा, उससे करीब होगा। जब आकलन करते हैं हम कि मौतों का आंकड़ा किस तेजी से बढ़ रहा है। इकतीस दिसंबर तक देश में एक लाख चौहत्तर से ज्यादा मौतें, यानी एक लाख चौहत्तर हजार से ज्यादा मौतें कोरोना से हो चुकी होंगी, उसकी जानकारी भी हम आपको दे रहे हैं। और साथ ही साथ ये भी बता रहे हैं कि जब नवंबर आएगा, दिसंबर आएगा तो कितनी मौतें हो जाएंगी और एक लाख चौहत्तर से ज्यादा मौतें कोरोना से हो चुकी होंगी दिसंबर तक में, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि दिसंबर तक कोरोना की वैक्सीन आएगी। हालांकि अभी बात करें ट्रायल की तो।